आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर MI के फ़ोन में यहाँ पर इंटरनेट स्लो चल रहा है, यानी कि इंटरनेट आपके फ़ोन में चल रहा है पर यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्लो इंटरनेट आपके फ़ोन में अगर चल रहा है तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तीन से चार स्टेप आपको फॉलो करने होंगे इसके लिए। तो अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में आने के बाद SIM card and mobile network पर क्लिक करके आप जिस सिम का नेट यूज़ करते हैं उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पर क्लिक करके प्रेफर LTE का ऑप्शन अगर आपका 2G select होगा या फिर अगर आपका 3G select है तो प्रेफर LTE पर क्लिक करके इसे सेलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद बैक आ जाइए और यहाँ पर डुअल 4G का अगर आपके फ़ोन में ऑप्शन है तो इसे चालू कर दीजिए। उसके बाद बैक आइए, यहाँ पर उसके बाद कनेक्शन एंड शेयरिंग का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा reset wifi mobile network and Bluetooth, इस पर क्लिक करिए और नीचे रीसेट का जो ऑप्शन आएगा इस पर क्लिक करके अपने फ़ोन का लॉक एंटर कर दीजिए और उसके बाद ओके करिए। Network settings have been reset आपको शो हो जाएगा और जब आपको ये शो हो जाएगा तो आप बैक आ सकते हैं। उसके बाद आपको चेक करना है, आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। बट यहाँ पर आपको उसके बाद अपने यानी कि ये सारा प्रोसेस करने के बाद अपने फ़ोन के पावर बटन को प्रेस करके रखना है और एक रीबूट का यहाँ पर ऑप्शन आएगा तो रीबूट पर क्लिक करके अपने फ़ोन को बंद करके चालू कर दीजिए, यानी कि रीबूट कर दीजिए। और ये प्रोसेस करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, आपके फ़ोन में अब प्रॉपरली इंटरनेट वर्क करने लग जाएगा। बट यहाँ पर उसके बाद भी अगर आपके फ़ोन में स्लो इंटरनेट वर्क करता है तो आपको चेक करना है जो आपको डेली डेटा मिलता है, अगर आपने वो लिमिट क्रॉस कर दी है, जैसे कि अगर 1.5 GB मिलता है तो आपने 1.5 GB use कर लिया है तो उसके बाद यहाँ पर आपका इंटरनेट स्लो हो जाता है, तो ये ज़रूर चेक कर लीजिए। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।